Hello everyone, welcome to Abhipsa Education For Excellence. कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी बोर्ड की तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे अभीप्सा के मिशन 2023 के साथ। तो हमारा अध्याय 5 चल रहा है, सांतत्य तथा अवकलनीयता इस अध्याय का नाम है और हम लोग अब तक के स्टोरी में सांतत्य को खत्म कर चुके हैं। और बताऊं मजेदार बात क्या है कि इस वीडियो में सिर्फ एक वीडियो में मैं अवकलनीयता को खत्म कर दूंगा और ऐसा नहीं कि मैं कुछ भी कुछ भी आपको क्वेश्चन दूं और एकदम जल्दी निपटाने के चक्कर में खत्म कर दूं, नहीं ऐसा नहीं है। तीन क्वेश्चन लूंगा और तीन क्वेश्चन अगर आप कर लियोगे तो इस एग्जाम में ये वाला टॉपिक फोड़ के आओगे। क्यों बताऊं, अवकलनीयता मैं एक वीडियो बनाने के पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि सांतत्य में बहुत अच्छे तरीके से डील कर लिया हूं। सांतत्य में हम लोग पूरा कंसेप्ट दे चुके हैं और अगर आप लोग को सांतत्य आ गया ना, ये ये अगर सांतत्य आ गया तो आपको अवकलनीयता ना बाएं हाथ का खेल है यार, बाएं हाथ का खेल है। तो अब मैं अवकलनीयता आपको चालू करा रहा हूं, ध्यान रहे ये अध्याय 14 नंबर देके जाएगा, है ना, ये अध्याय 14 नंबर देके जाएगा, तो उस हिसाब से तैयारी भी करो। तो ठीक है, आप लोग हेडिंग डालो अवकलनीयता, आप लोग हेडिंग डालो अवकलनीयता। ठीक है, तो मैं सांतत्य और अवकलनीयता को अगल बगल समझा रहा हूं ताकि आप लोग ना देख पाओ कि इसमें क्या क्या हो रहा है क्या नहीं हो पा रहा है। ध्यान से देखना। देखो सांतत्य पढ़ के आए, कोई फलन एफ ऑफ एक्स, एक्स बराबर ए पर संतत होगा। कब होता है? जब हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर राइट हैंड लिमिट बराबर एफ ऑफ ए होता है, एफ ऑफ ए ये होता है। ये जो ए है ये एक्स बराबर ए है। ए क्या है? ए वो है जिस बिंदु पर हम लोग संतत की जांच कर रहे हैं, या ये बोल सकता हूं जिस बिंदु पर ग्राफ ब्रेक हो रहा है, जिस बिंदु पर ग्राफ ब्रेक हो रहा है, ये ए जो है ना वही पॉइंट है। इसी ए को मैं यहां पे लिखा हूं, इसी ए को यहां पे लिखा हूं। अगर मैं x बराबर p लिखता, इसका मतलब मैं x बराबर p पे संतत की जांच कर रहा हूं, तो यहां पे मैं p लिखता, f ऑफ p लिखता। तो ध्यान से देखना, अगर मैं x बराबर a लिख रहा हूं, इसका मतलब मैं अभी बोल रहा हूं कि कोई फंक्शन है जो x बराबर a पर ब्रेक हो रहा है, इसलिए मैं यहां पे a लिखा। और एक और चीज मैं आपको बताया था कि यहां पे अगर f of x is equal to f of a अगर आप कर रहे हो तो यहां पे भाई ऐसे लिमिट डालोगे तभी तो होगा x टेंड्स टू a। ये लो, तो ये मैं दो फॉर्मूला आप लोग को बताया। ये पहला फॉर्मूला था, ये पहला फॉर्मूला था जिसका मैं कलर को चेंज कर देता हूं, और, और यहां पे मैं दूसरा फॉर्मूला ये मैं लिखाया, ये मैं लिखाया। क्लियर है क्या बात? क्लियर है बात? ठीक है सर। अब यहां पे देखो क्या है, यहां पे हम लोग तीन चीज फाइंड करते हैं संतत बताने के, लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर राइट हैंड लिमिट बराबर एफ ऑफ ए। ठीक है, अगर left hand limit not equal to right hand limit आ गया तो एफ ऑफ ए कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, देखो अवकलनीयता में क्या लिखा हूं, कोई फलन एफ ऑफ एक्स, एक्स बराबर सी पर, यहां मैं लिखा हूं एक्स बराबर सी पर, मतलब कि X बराबर c, c वो बिंदु है जहां पे मेरे को अवकलनीयता की जांच करनी है, और यहाँ पे a वो बिंदु था जहां संतत की जांच करनी है। तो देखो यहाँ पे मैं a लिखा, अब वहां पे c है, है ना, वहां पे मैं c लिया। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जब लेफ्ट हैंड, अब लिमिट नहीं आएगा, डेरिवेटिव, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर राइट हैंड डेरिवेटिव अगर हुआ, अगर हुआ तब मैं इसको बोलूंगा कि x बराबर c पर फलन अवकलनीय है। यहां पे क्या था, लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर लेफ्ट राइट हैंड लिमिट बराबर f ऑफ a। यहां है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, लिमिट नहीं है, लिमिट नहीं है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर राइट हैंड लिमिट इधर है, वहां राइट हैंड डेरिवेटिव। अगर ये आ गया, अगर आपको ये आ गया तो आप बोल दोगे कि हमारा जो फलन है वो क्या है, अवकलनीय है। अब इसका देखो सूत्र है, इसका सूत्र है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का सूत्र है। अब वो मैं सूत्र आपको बताने जा रहा हूं, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का सूत्र। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का सूत्र देखो ध्यान से, limit, limit h tends to zero, limit h tends to zero, यहां पे लिखो एफ ऑफ सी, इस सी में लिखा रहे हैं तो ये सी यहां पे वो वाला पॉइंट आएगा जहां पे बोलेगा अवकलनीयता की जांच करो। अगर x बराबर पांच होगा तो यहां पे मैं पांच लिखूंगा c की जगह, ठीक है। तो c क्या है, जिस बिंदु पर अवकलनीयता की जांच कर रहे हैं। तो यहां पे देखो अभी फॉर्मूला पूरा नहीं हुआ, ये f ऑफ c, यहां पे लिखो f ऑफ c, याद करने का तरीका है, ठीक है। अब यहां पे कर दो माइनस एच, यहां पे भी कर दो माइनस एच और बीच में माइनस का चिन्ह लगा दो। तो ये क्या हो गया, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला हो गया। क्या किया मैं, एफ ऑफ सी, इधर भी एफ ऑफ सी कर दो, माइनस एच माइनस एच कर दो, बीच में माइनस का सी, सी, माइनस का चिन्ह साइन, ठीक है, चिन्ह और साइन में अपन कभी कभी हो जाते हैं। तो ठीक है, ये अपना अपना याद करने का तरीका है, मैं ऐसे याद किया तो अब बताया आपको मैं। अगर राइट हैंड डेरिवेटिव की मैं बात करूं, राइट हैंड डेरिवेटिव की बात करूं, देखो right hand derivative, right hand derivative में सब सेम रहेगा, ये माइनस की जगह जो है वो प्लस हो जाएगा, मतलब प्लस एच और प्लस एच हो जाएगा। तो ये हो जाएगा limit h tends to zero f of c plus h minus f of c और यहां पे प्लस एच, ये दो फॉर्मूला है। तो सबसे पहले मेरे को लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, और देखेंगे अगर दोनों का उत्तर बराबर आ गया तो ठीक है भाई, किसी बिंदु पर अवकलनीय है बोल देंगे फंक्शन, और दोनों इक्वल नहीं आया तो नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं था, यहाँ पे ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं था। हम लोग क्या करते थे, हमारा पहला स्टेप क्या रहता था, लेफ्ट हैंड लिमिट जब निकालते थे तो हम लोग क्या करते थे, लिमिट एक्स टेंड्स टू जिस बिंदु पर निकालते थे, जिस बिंदु पर निकालते थे, अभी तो ए है तो यहाँ पे मैं ए माइनस कर देता हूं एफ ऑफ एक्स, ऐसा करते थे, जिस बिंदु पर निकालते थे। और right hand right hand limit के बारे में हम लोग ऐसे करते थे, limit h tends to a plus करते थे, a plus ए क्या है, जिस बिंदु पर निकाल रहे हैं, और एफ ऑफ एक्स करते थे और आगे बढ़ते थे। फिर माना करते थे हम लोग, फिर मानते थे x बराबर इतना हो गया, फिर x tends to zero तो h tends to zero, तो ऐसे करते थे। तो आप लोग यहीं पे देख लो और अपने आंखों में इसको बसा लो, पूरा आंखों में इसको बसा लो बोला मैं। तो ये फॉर्मूला यार, यहाँ पे कोई फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है ना, ये प्रैक्टिस कर करके हो जाएगा। यहाँ पे भी फॉर्मूला ऐसे कोई याद करने की जरूरत नहीं है यार, ये प्रैक्टिस कर करके हो जाएगा। कोई बड़ी चीज है क्या, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा है क्या ये ये कोई कठिन है क्या? हाँ ये हो गया। अब देखो कैसे करते हैं, मैं बता रहा हूँ। तो क्वेश्चन डायरेक्ट देखो कैसा आ रहा है। प्रश्न क्रमांक एक, दर्शाइए कि फलन x बराबर a पर अवकलनीय नहीं है। X बराबर a पर हम लोग क्या लेते हैं, x बराबर c, तो यहाँ पे x बराबर c, तो c की जगह क्या है, एक है, मतलब c की वैल्यू एक हो गई। मैं बोला c वो पॉइंट है जहां पे अवकलनीयता की जांच कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक वो पॉइंट है जहां पे अवकलनीयता की जांच करेंगे और सिद्ध करना है कि अवकलनीय नहीं है, मतलब कि अवकलनीय नहीं है मतलब कि left hand derivative not is equal to right hand derivative आने वाला है, ठीक है, क्योंकि बोल दिया ना अवकलनीय नहीं है, ठीक है, ये हो गया। तो मेरे को मालूम है left hand derivative not is equal to right hand derivative आने वाला है, तो हम लोग को वही सिद्ध करके दिखाना है। तो चलो सिद्ध करते हैं, देखो कैसे करना है। तो मैं हल लिखा, हमको हल लिखा है भाई, ये हल। अब मेरे को सिद्ध क्या करना है कि left hand left hand derivative not is equal to right hand derivative, right hand derivative ये मेरे को सिद्ध करना है कायदे से, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव मैं निकालूंगा, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला क्या होता है, इसमें फॉर्मूला लिखना भाई, है ना, फॉर्मूला लिखना क्या है, limit h tends to zero, h tends to zero, f of f of c minus h minus f of c upon h, upon h, ये मेरा है फॉर्मूला, लिख दो इसको, लिख दो। अब c की जगह क्या है, एक है, क्या होता है, x बराबर c होता है। यहाँ पे देखो मैं लिखाया हूं x बराबर c, तो यहाँ पे c की वैल्यू वन है, तो ठीक है ना, c की जगह वन लिख देंगे, c की जगह वन लिख देंगे। तो ध्यान से देखते रहो क्या होगा, limit limit h tends to zero, तो ये c की जगह मैं वन रख रहा हूं क्योंकि यहाँ पे c की वैल्यू वन है, तो f of f of one minus h minus f of one upon minus h, कुछ नहीं किया, c की जगह वन रख दिया। अगर ये x बराबर पांच होता तो c की जगह पांच रख देता, कुछ नहीं कर रहा हूं मैं, ऐसा कुछ रॉकेट science नहीं लगा रहा हूं, ये हो गया। अब ध्यान से देखने का, सांतत्य में भी आप लोगों को कराया हूं ना मैं, देखो अभी जो कंसेप्ट बताने वाला हूं, ये क्या है, one minus h, one minus h, one में से कुछ माइनस करोगे तो एक से छोटा ही मिलेगा। तो यहाँ पे ढूंढो एक से छोटा क्या है, यहाँ पे देखो एक से छोटा ये है x लेस देन वन, ये तो x greater than equal to one है, एक और एक से बड़ा है ये। हमको क्या चाहिए, वन माइनस एच, मतलब एक से छोटा और एक से छोटा कौन सा है, देखो x माइनस वन, एक से छोटा यहाँ पे है। तो फंक्शन मेरा क्या है, फंक्शन मेरा क्या है, ये फंक्शन मेरा क्या है, माइनस एक्स माइनस वन है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ये मैं लिखा माइनस माइनस, ये जो ब्रैकेट में ना एफ ऑफ एक्स होता है, एक्स की जगह मैं क्या डाला हूं, एक्स की जगह क्या डाला हूं, वन माइनस एच, एक्स की जगह क्या है, वन माइनस एच, तो यहाँ पे एक्स की जगह क्या लिखूंगा, वन माइनस एच लिखूंगा, one minus h, one minus h, one minus h, x की जगह मैं लिखा यहाँ पे देखो वन माइनस एच है, तो यहाँ पे मैं लिखा वन माइनस एच, और ये माइनस और ये वन का वन माइनस, ठीक है। अब देखो एफ ऑफ वन, यहाँ पे देखो f of one, f of one, तो मतलब x, ये ब्रैकेट में ना x की वैल्यू होती है, ब्रैकेट में x की वैल्यू होती है, ठीक है। तो एफ ऑफ वन है मतलब x की वैल्यू एक, देखो x की वैल्यू एक कहाँ है, ये देखो x greater than equal to one, यहाँ पे इक्वल टू वन है, तो जब x इक्वल टू वन है तो मेरा को फलन क्या मिल रहा है, x minus one, x minus one मिल रहा है, x minus one. तो यहाँ पे देखो x की वैल्यू क्या है, एक, मैं लिखूंगा x माइनस वन, लेकिन x की वैल्यू क्या डालूंगा, एक डालूंगा, x की वैल्यू एक डालूंगा, तो ये हो जाएगा वन माइनस और ये वन अपॉन ये माइनस एच। ध्यान से देखना मैं क्या बोला, ये ब्रैकेट में ना x है समझो, x की वैल्यू वन माइनस एच है, देखो वन माइनस एच मतलब एक से छोटा, एक से छोटा ये है और एक से छोटा ये है, तो मेरे को ये वाला फलन मिल रहा है। तो क्या x माइनस, ये देखो माइनस एक्स माइनस एक लिखूंगा मैं, लेकिन x की वैल्यू क्या डालूंगा, वन माइनस एच। यहाँ पे देखो x की वैल्यू एक है, तो मैं ढूंढा x की वैल्यू एक यहाँ पे है, तो फलन क्या है, x माइनस एक, तो यहाँ पे मैं x माइनस एक लिखूंगा, लेकिन x की वैल्यू ये एक डालूंगा। क्लियर है क्या, यही करने वाला हूं अब। अब ध्यान से देखो, अब जो कटता है उसको काट दो, limit h tends to zero, ये देखो प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा, माइनस माइनस एच, और ये plus one minus one cancel हो गया, तो ये minus zero upon h upon h. Clear है क्या। अब माइनस और माइनस प्लस हो गया यार, limit h tends to zero, minus और माइनस प्लस हो गया h अपॉन एच, तो ये और ये कट गया, तो क्या आने वाला है, देखो limit h tends to zero, h tends to zero क्या आया, वन, ये आया वन आया। तो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, यहां पे जहां पे भी h है उस h की वैल्यू जीरो रख दो, तो कहीं पे h दिख रहा है क्या, h तो है ही नहीं, तो जो वैल्यू है वो लिख दो। अगर h होता तो मैं h की वैल्यू जीरो डाल देता भाई, यहाँ पे तो h से स्वतंत्र हम लोग को मिला, तो यहाँ पे जो भी वैल्यू है वो लिख दो, वो क्या हो जाएगा मेरा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू आई वन, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू आई है वन, वन आया।
अब राइट हैंड डेरिवेटिव निकालने वाला हूं मैं, राइट हैंड डेरिवेटिव निकालने वाला हूं इस कलर से। Right hand derivative, left hand derivative हो गया, तो right hand derivative, right hand derivative का पहले फॉर्मूला लिख दो यार। फॉर्मूला क्या होता है, limit h tends to zero f of c plus h minus f of c upon h, यही होता है मेरे ख्याल से। सी क्या है, किस पॉइंट पे निकाल रहे हैं, एक में, तो ये हो जाएगा limit h tends to zero f of one plus h minus f of, sorry one plus h minus f of one, ठीक है, अपॉन एच। अब देखो one plus h, one plus h मतलब एक से बड़ा, ढूंढो एक से बड़ा कहाँ पे, ढूंढो एक से बड़ा कहाँ पे, एक से बड़ा क्या है, एक से बड़ा ये है, एक से बड़ा ये है, एक से बड़ा, x greater than equal to one, एक से बड़ा, एक से बड़ा है तो फंक्शन क्या मिल रहा है मेरे को, x minus one. तो यहाँ पे लिखूंगा मैं x minus one, लेकिन x की जगह क्या लिखूंगा, ये लिखूंगा, ये जो ब्रैकेट में है। तो यहाँ पे क्या है, x minus one, लेकिन x की जगह क्या लिखूंगा, ये जो ब्रैकेट में है, x की जगह लिखूंगा वन प्लस एच, ये हो जाए, हो गया मेरा पूरा x, फिर क्या है माइनस वन, ये लिख दो माइनस वन, फिर माइनस एफ ऑफ वन, देखो वन कहाँ पे है, वन कहाँ पे, x की वैल्यू, ये देखो x की वैल्यू वन तो यहीं पे ही है, यहीं पे ही है, तो मेरा फंक्शन क्या मिल रहा है, जब x is equal to one है तो क्या मिल रहा है, x minus one, x minus one. यहाँ पे लिखूंगा x minus one, लेकिन x की जगह ये जो ब्रैकेट में वो लिखूंगा, तो क्या x की जगह वन है, तो ये वन माइनस वन और अपॉन एच, अपॉन एच। तो ध्यान से देखते रहो, ध्यान से देखते रहो। यहाँ पे, यहाँ पे कुछ अपन मिस्टेक तो नहीं करें, मिस्टेक किए बताऊं क्या, ये ना माइनस है, ये देखो ये माइनस है, ध्यान से देखना, ये माइनस है, तो यहाँ पे आएगा माइनस, तो h और h कट जाएगा, तो यहाँ पे आएगा माइनस और ये आएगा माइनस वन। ध्यान से देखना, क्या आप ये मिस्टेक पकड़ पाए थे? अगर मिस्टेक पकड़ पा रहे हो ना तो अपने आप के लिए ताली बजा लो, अपने आप के लिए ताली बजा लो। तो देखो यहाँ पे कुछ कट रहा है क्या, हाँ ये प्लस वन माइनस वन कट गया, ये प्लस वन और माइनस वन कट गया, तो यहाँ पे क्या हुआ, limit h tends to zero, limit h tends to zero, ये हो जाएगा h minus zero upon h. Clear है क्या? तो h माइनस जीरो क्या होगा, h माइनस जीरो एच होगा, h माइनस जीरो एच होगा अपॉन एच, तो h और h कट गया तो इसकी वैल्यू क्या आई, वन आई। मतलब राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या आ रही है, राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू कहां पे लिखूं, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कहां पे है ये, तो यहां पे मैं लिख रहा हूं देखो राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या आई, राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू आई वन, वन आई। अब मेरे को आप लोग ध्यानपूर्वक बताओ, क्या ये अवकलनीय है कि अवकलनीय नहीं है? क्या left hand derivative is equal to right hand derivative, left hand derivative का मान मा, मान माइनस वन आया, राइट हैंड डेरिवेटिव का मान प्लस वन आया, मतलब left hand derivative not equal to right hand derivative हम लोग सिद्ध कर दिया। और सिद्ध तो यही तो करना था कि अवकलनीय नहीं है, और अवकलनीय नहीं है का मतलब तो यही तो होता है कि left hand derivative not is equal to right hand derivative.
तो क्लियर है, ऐसे निकालते हैं। तो पूरा मैं आप लोग को स्टोरी बताया, तो आप लोग लिखोगे उत्तर, उत्तर लिखोगे आप लोग कि फलन x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। ये हो गया प्यार से, ये हो गया प्यार से। अब देखो question number two, question number two, question number two ना आपके लोग के लिए होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर टू आप लोग के लिए होमवर्क है, क्योंकि सेम है, क्योंकि सेम है, है ना, क्योंकि सेम है तो मैं ये नहीं बताऊंगा, ये होमवर्क है। तो यहाँ पे मस्त प्यार से लिखो H O M E homework, homework. और ना होमवर्क आप लोगों को करना है। अब मेरे को बताना है, कमेंट करके बताओगे अवकलनीय नहीं है ये सिद्ध हुआ कि नहीं, हुआ कि नहीं, हाँ या ना में उत्तर दो, या ऐसे लिख दो सर कि सिद्ध हुआ। मतलब यहाँ पे भी क्या आने वाला है, अवकलनीय नहीं है, इसका मतलब आने वाला है कि left hand derivative not is equal to right hand derivative. कभी आ गया कि अवकलनीय है, उसका मतलब क्या होगा, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर राइट हैंड डेरिवेटिव। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। तो ऐसा नहीं कि यार आप लोग सॉल्व नहीं करोगे अगर मैं होमवर्क दे रहा हूं। अरे मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया, हाँ मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया, दम है तो उस मंजिल को पाकर दिखा और लिख दे अपने खून से सफलता की कहानी और बोल उस किस्मत को कि दम है तो इसको मिटा के दिखा। तो ये एटीट्यूड होना चाहिए यार, बोर्ड के स्टूडेंट हो, ये एटीट्यूड होना चाहिए। तो ठीक है, फिर ये आप लोग का होमवर्क रहा। तो ये लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का, ये लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का लिखा है, निम्नलिखित फलन की अवकलनीयता की जांच x बराबर जीरो पर कीजिए। x बराबर जीरो पर मतलब यहाँ पे c की वैल्यू जीरो है, हमारा क्या रहता है x बराबर c रहता है। तो कंपेयर कर लो, देखो c की वैल्यू मेरे को जीरो मिले, ठीक है। तो हम लोग को बताना है अवकलनीयता की जांच करनी है, ध्यान से देखते रहना। तो f of x दिया है x into sine one by x, जहां पे x not is equal to zero है और जीरो है जहां पे x बराबर जीरो है, ठीक। अवकलनीयता की जांच करनी, याद रखना अवकलनीयता, ओके। हम लोग को बोला नहीं है कि कुछ प्रूफ करो, प्रूफ करो नहीं बोला, हम लोग को बोला है कि आप लोग विचार विमर्श करिए भैया कि क्या है। तो मैं बताता हूं ये अवकलनीय है कि नहीं है, बस यही बस बात बताऊंगा। तो ध्यान से इधर देखना। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव मैं निकालूंगा, क्योंकि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के बिना बात कैसे बनेगा और राइट हैंड डेरिवेटिव के बिना बात कैसे बनेगा यार, अवकलनीयता की जब मैं बात कर रहा हूं। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या होता है, limit h tends to zero, okay, limit h tends to zero, f of f of c minus h minus f of c upon upon minus h. देखो c की जगह क्या है, c की जगह है जीरो, c की जगह है zero, limit h tends to zero, तो क्या हो जाएगा zero minus h, zero minus h minus h हो जाएगा, और यहाँ पे एफ ऑफ जीरो और ये हो जाएगा माइनस एच। ठीक है यार, ठीक है। अब देखो माइनस एच माइनस एच, ध्यान से देखते रहना, है ना, ध्यान से देखते रहना, यहाँ पे कुछ तो बात है, कुछ ये स्पेशल कंसेप्ट है ना, इसको थ्री स्टार दे दो इस क्वेश्चन को, देखना यहाँ पे जबरदस्त तरीके का एक कंसेप्ट आएगा, यहाँ पे थ्री स्टार दे दो, ध्यान से देखो।
F of minus h, f of minus h, f of zero, और यहाँ पे है एफ ऑफ, सॉरी यहाँ पे माइनस एच, तो क्या आएगा एफ ऑफ माइनस एच, ठीक है, ये एफ ऑफ जीरो, जीरो की वैल्यू जीरो है, एफ ऑफ माइनस एच, ठीक है, एफ ऑफ माइनस एच मतलब कि जीरो नहीं है, है ना, मतलब कि जीरो नहीं है। अगर ध्यान से अगर मैं देखूं, अगर मैं ध्यान से अगर देखूं, ठीक है, इस क्वेश्चन को अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पे देखो एफ ऑफ जीरो है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से बस देखते रहना ना, मैं इसको पहले लिख रहा हूँ एफ ऑफ जीरो है, तो ये माइनस करा, ये माइनस, अभी इसको लिखूंगा माइनस एफ ऑफ जीरो। देखो एफ ऑफ जीरो मतलब जब x is equal to zero है, x is equal to zero, ये ब्रैकेट में x का मान रहता है, बोला मैं, जब x is equal to zero है तो फंक्शन क्या है जीरो, तो यहाँ पे मैं लिखा जीरो। अब यहाँ पे क्या है f of minus h, f of minus h, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे x होता है ब्रैकेट में तो x होता है, तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या है जीरो नहीं है, दो ही चीज तो दिया है, जब जीरो होगा और जीरो नहीं होगा तो, तो यहाँ पे क्या है x की वैल्यू जीरो नहीं है, जीरो नहीं है, अगर x की वैल्यू जीरो नहीं है तो ये वाला लूंगा मैं, x की वैल्यू जीरो नहीं है, और जब x की वैल्यू जीरो नहीं है तो मेरे को कौन सा इक्वेशन मिल रहा है भाई, कौन सा फलन मिल रहा है, ये फलन मिल रहा है, इक्वेशन नहीं ये वाला फलन मिल रहा है। तो ठीक है, ये फलन मैं लिखूंगा लेकिन x की जगह माइनस एच रखूंगा, x की जगह माइनस एच रखूंगा, तो मैं लिखने वाला हूं x, x की जगह क्या माइनस एच, यहाँ पे लिखो माइनस एच, यहाँ पे लिखो, लिमिट भी डालना पड़ेगा हम लोग को, ये इसको हटा देते हैं थोड़ा सा, इसको हटा देते हैं, यहाँ पे मैं लिखा, यहाँ पे मैं लिखा माइनस एच, है ना, इस x की जगह माइनस एच क्योंकि जो ब्रैकेट में, फिर साइन वन बाई एक्स है, x की जगह माइनस एच, तो साइन वन बाई ये माइनस एच, माइनस एच, यहाँ पे limit h tends to h tends to zero. ध्यान से देखते रहना ना, ध्यान से देखते रहना बस। इसको अच्छे से अगर मैं लिखूं तो limit h tends to zero, h tends to zero minus h, ये sine minus one by h, यहाँ पे अपॉन भी आएगा, upon minus h, upon minus h, ये जीरो ना, इसमें माइनस जीरो होगा तो यही आएगा ना, जीरो घटाऊंगा तो यही आएगा, ध्यान से देखना। ये माइनस एच और माइनस एच कट गया, माइनस एच और माइनस एच कट गया, तो क्या है limit h tends to zero, क्या आया sine minus one by h. और एक फॉर्मूला होता है त्रिकोणमिति में बताया हूं कि sine minus theta is equal to होता है minus sine theta, minus sine theta, तो यही फॉर्मूला लग रहा है, साइन माइनस थीटा, थीटा की जगह वन बाई एच है, तो अगर फॉर्मूला लगाऊंगा तो क्या बचेगा limit h tends to zero, sine minus theta होता है minus sine theta, minus sine theta, ठीक है। इस माइनस को बाहर कर देता हूं लिमिट के, इस माइनस को लिमिट के मैं बाहर कर दिया, limit h tends to zero sine one by h, one by h. अब एच की वैल्यू पुट कर दिया मैं, एच की वैल्यू पुट करो ना यहाँ पे, एच की वैल्यू पुट करो ना, देखना जबरदस्त चीज होगा। अब एच की वैल्यू पुट कर रहा हूं तो लिमिट नहीं लिखूंगा, तो क्या हो जाएगा साइन वन बाई ज़ीरो, और साइन वन बाई ज़ीरो के मतलब साइन इन्फिनिटी, साइन इन्फिनिटी ना, ये ये आ रहा है ये, और ये तो परिभाषित ही नहीं है, ये तो परिभाषित ही नहीं है। साइन इन्फिनिटी पे क्या होगा क्या मालूम, साइन इन्फिनिटी पे क्या होगा क्या मालूम, परिभाषित ही नहीं है। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू आपको कभी जीवन में नहीं मिल सकता, क्योंकि साइन बताऊं कहां से कहां लाई करता है, माइनस वन से वन में लाई करता है ये। तो मेरे को साइन इन्फिनिटी की वैल्यू ही नहीं मालूम है क्या होगी। याद है साइन जीरो डिग्री, साइन नब्बे, साइन एक सौ अस्सी करते तो साइन इन्फिनिटी नहीं मालूम मेरे को, साइन इन्फिनिटी नहीं मालूम है। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या होगी, अपरिभाषित। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जो है ना, left hand derivative, left hand यहाँ पे left hand derivative, left hand derivative परिभाषित नहीं है, परिभाषित, परिभाषित नहीं है, परिभाषित नहीं। अगर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव परिभाषित ही नहीं है तो ये तो अवकलनीय हो गई नहीं ना, क्योंकि अवकलनीय होने के लिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर राइट हैंड डेरिवेटिव होना चाहिए। अब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू मालूम ही नहीं तो राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल के करोगे क्या, कुछ भी आए राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू। पहले लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू तो लाओ, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव परिभाषित ही नहीं है, और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव परिभाषित नहीं है तो यह फलन अवकलनीय नहीं है। डायरेक्ट उत्तर लिखो, यह फलन अवकलनीय नहीं है। तो ये मैं आप लोगों को पूरा बताया बच्चों, और यहाँ पे मैं अवकलनीय खत्म कर दिया, अवकलनीयता मैं खत्म कर दिया। इस कंसेप्ट को एक बार और देखना ना, इस कंसेप्ट को एक बार और देखते रहना कि कोई दिक्कत तो नहीं है आपको, ठीक है। बस मैं बोला यार परिभाषित नहीं है, बस इतनी सी बस बात है, बस फॉर्मूला वगैरह लगा दिया। ये जीरो है तो ये कब क्यों जीरो हुआ, माइनस एच है तो यहाँ पे जीरो नहीं है ना, यहाँ पे दो ही कंडीशन दिया है ना, रेंज तो दिया ही नहीं है, तो मैं ये लगा दिया यार, एक्स की जगह क्या लग दिया, एक्स की जगह माइनस एच लिख दिया यार, बस माइनस एच से माइनस एच काट दिया, यहाँ पे इसको अच्छे से लिखा sine minus theta minus sine theta होता है, एच की वैल्यू अगर डाला तो ये हो गया, हो गया। ठीक है बच्चों, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, नया टॉपिक अवकलन चालू करेंगे। तब तक बच्चों पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Tata, bye bye.